मंगलवार को जब लोग अपनी फ्लाइट के लिए घर से निकले तो उनको एरपोर्ट पर जाके पता चला कि फ्लाइट तो रध हो गई है बतादे मंगलवार से लेकर अब तक एर इंडिया की 90 फाइटे रध हो चुकी है और इसका कारण है एर इंडिया एक्सप्रेस में क्रू मेंबर्स का मास लिव लेना दरसल गत मंगलवार को जब एरलाइट की कई फ्लाइट उडान भरने वाली थी तभी एन वक्त पर कैबिन क्रू के सदस्यों ने बिमार होने की सूचना दी अपने मोबाइल फोन बंद कर लिए बुद्वार को एरलाइन के सीयों ने कहा कि पिछली शाम से हमारे सौस से अधिक कैबिन क्रू सहयोगियों ने अपनी निर्धारित उडान ड्यूटी से पहले अंतिम समय में बिमार होने की सूचना दी है जिससे हमारे संचालन में गंभीर समस्या पैदा हो गई जिसकी वज़ा से एरलाइन को पिछले दो दूनों में अपनी 90 से जादा उडानों को रद करना पड़ा है आज भी एर इंडिया ने अपनी 74 उडानों को रद किया है जिससे लगभग 1500 से जादा यात्री प्रभावित हुए एरलाइन के सीओ आलोक सिंग ने कहा कि पूरे नेटवर्क पर इसका असर पड़ा है जिससे हमें अगले कुछ दिनों में शेडियूल में कटौती करने के लिए मजबूर होना पड़ा है वहीं फ्लाइट सरद होने की वज़वा से डी पी एपी चीफ गुलाम नभी आजाद भी नराज हुए उन्होंने क्या कुछ कहा आप है सुनिये मैं भी एक दिन के लिए दिल्य आया था और को सोशल एंगेजमेंट थी घरवा तो सुबा जाना था तो मैं भी अभी तेन चार घंटे अंदर बैठके वापस जा रहा हूँ और एक और फ्लाइट से जा रहा हूँ इंडिगो से जा रहा हूँ मैं वैसे जिन्दगी में कभी एरेडिया से नहीं जाता हूँ जब सिविलिशन मिनस्टर था तो तब हड़ताल हो गए थी चालीस दिन के लिए और हम ने फिर ये प्राइविट एरलाइन्स लाए थे तो हम सोच रहे थे कि आप सबक कुछ मिले गए लें कोई सबक इनको मिलता नहीं है और कैंसल होगी तो स्वाई बताना था कैंसल होगी बेवकुफ क्यों बनाना सबको बिचारे हजारों लों को भी अभी आदे ग्हंटे बाद जाएगी आदे ग्हंटे बाद जाएगी आद इसका कुश्री मनने वाला एक साथ इतने सारे क्रू मेंबर्स के छुटी पर जाना एक हैरानी की बात है ऐसा क्यूं हुआ क्या वाकई क्रू मेंबर्स बिमार हुए या करमचारियों की ये कोई बगावत है आईए जानने की कोशिश करते हैं ऐसा माना जा रहा है कि एर इंडिया एक्सप्रेस एक लो बजट की एरलाइन है जो एर इंडिया की सहायक कमपनी है इसका स्वामित्व टाटा ग्रूप के पास है जानकारी के मताबिक एर इंडिया एक्सप्रेस के करमचारी नए एंप्लॉइमेंट टम्स का विरोध कर रहे है क्रू मेंबर का आरोप है कि करमचारियों के साथ एक समान वेभार नहीं होता है उन्होंने दावा किया कि कुछ स्टाफ मेंबर ने सीनियर पोस्ट के लिए इंटर्वियू पास कर लिया बावजूद इसके उन्हें नीचे की पोस्ट देने की पेशकश की गई क्रू मेंबर में अपने कमपन शिशन पाकेज में कुछ संशोदन किये जाने के लिए भी हामी भरी है कमपनी और क्रू मेंबर के बीच ये विवाद उस वक्त सामने आया जब एरलाइन AIX कनेक्ट के साथ विले करने के देशा में आगे बढ़ रही है इसी के चलते कैबिन क्रू सदस्यों ने एक तरहा से हरताल कर दी है अब एरलाइन कमपनी ने इस पर सक्त एक्षन लेते हुए सिकलीप पर गए करमचारी को टर्मिनेट करना शुरू कर दिया है और अभी तक करीब करीब 30 वरिष्ट करमचारी को ये टर्मिनेशन लेटर मिल चुका है एर इंडिया ने ऐसे करमचारी को आपरेशन डिस्टाब करने और नियुक्ती शर्तों का उलंगन करने का दोशी मानते हुए ये बर्षख्वास्तगी का नोटेस दिया है एरलाइन का कहना है कि जिन 25 क्रूब मेंबरों को नोकरी से बर्षख्वास्त किया गया उन लोगों ने बिना कोई कारण बताय चुटे ली है इसका नतीजा ये हुआ कि बड़ी संख्या में उडानों को रद करना पड़ा जिससे उनका पूरा शडियूल विगड़ गया इसके लावा ऐसा माना जा रहा है कि आगे एर इंडिया एलाइन्स और करमचारियों के खिलाफ भी आक्शन ले सकती है और नोकरी से निकाले जाने की संख्या भी बढ़ने की संभावना है